हेलो स्टूडेंट, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम, बोलो बाबा केदारनाथ की जय। तो आप लोगों के ALP एग्ज़ाम और TECHNICIAN के एग्ज़ाम के लिए आज बहुत ही शानदार एक टॉपिक लेकर मैं आया हूं और यहां से हर बार कुछ ना कुछ पूछा जाता रहा है। एक छोटे से टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं आज, द्रव्यमान, जिसे हम कहते हैं mass. तो आइए इस छोटी सी वीडियो में द्रव्यमान से क्या-क्या सवाल बन सकते हैं उन पे नज़र डाल लेते हैं। तो देखिए, द्रव्यमान की पहले हम परिभाषा पर बात कर लेते हैं। तो द्रव्यमान होता क्या है, जिसे आप इंग्लिश में बोलते हैं mass. तो द्रव्यमान पदार्थ का मौलिक गुण है। इसका जो मान है वस्तु में निहित द्रव्य की मात्रा के जो संख्यात्मक मान है उसी को हम लोग क्या कहेंगे, द्रव्यमान कहते हैं। याद रखिएगा, जैसे कोई भी एक वस्तु आपने ले लिया तो इसमें द्रव्य की यानी कि मैटर की जो भी एक मात्रा उपलब्ध है उसी को हम लोग लिख रहे हैं द्रव्यमान। और द्रव्यमान चाहे आप प्रेशर, टेम्परेचर या हाइट किसी को भी चेंज कर लें, किसी वस्तु का द्रव्यमान चेंज होने वाला नहीं है। ALP 2018 में इस तरह के कई शिफ्ट में सवाल आए हैं कि यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी पे इतना है तो चंद्रमा पे कितना होगा। तो जी के बदलने से यानी कि ग्रेविटी एक्सेलरेशन के बदलने से वेट बदल जाता है, लेकिन द्रव्यमान चेंज नहीं होने वाला अभी। फिर देखिए, दूसरी एक छोटी सी परिभाषा यह भी कहा जाता है कि जड़त्व मापन को द्रव्यमान कहते हैं। अब आपके दिमाग में आएगा सर जड़त्व क्या है, तो किसी वस्तु का वह गुण जो अवस्था परिवर्तन का विरोध करता हो उसे क्या कहते हैं, जड़त्व यानी कि इनर्शिया कहते हैं। जैसे अवस्था परिवर्तन का विरोध करने की एक प्रॉपर्टी, जैसे ये पेन मैंने यहाँ रखा है, तो देखिए जब मैं इसको उठाऊंगा तो मुझे कुछ ना कुछ फोर्स लगाना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि ये अपनी अवस्था में परिवर्तन का विरोध कर रहा है। कई बार आप देखते होंगे जब आप गाड़ी में बैठे हैं तो आप ऐसे बैठे, गाड़ी आगे चलेगी तो आप तुरंत ये जाएंगे। कई बार जब ब्रेक लगते हैं तो आप आगे की तरफ जाते हैं। कई बार आप जब गाड़ी आप मोड़ पर जैसे ही गाड़ी जाती है घूमती है तो आप इस तरफ को ऐसे झुक जाते हैं। तो यही सब बेसिक एग्जाम्पल होते हैं जड़त्व के। तो, तो जड़त्व मापन को भी द्रव्यमान कहा जाता है। इसकी जो मात्रक होता है द्रव्यमान का वो किलोग्राम है। अब यहां से भी इंटरेस्टिंग सवाल बन जाता है कि किलोग्राम की परिभाषा क्या है, कितने को या कितने द्रव्यमान को एक किलोग्राम कहा जाएगा। तो देखिए जी, जो किलोग्राम है ये मूल मात्रक होता है, यानी कि ये क्या आता है, मूल मात्रक, यानी कि एक फंडामेंटल यूनिट है। अब किलोग्राम के अलग-अलग देखो क्या डेफिनेशन है कि हम एक किलोग्राम कितने द्रव्यमान को कंसीडर करेंगे। तो देखो आपने ये छोटा सा एक सिलेंडर देख रहे होंगे जो कि पेरिस में जो अंतर्राष्ट्रीय मापतोल संस्थान है मापतोल जो संस्थान है, अंतर्राष्ट्रीय मापतोल संस्थान, ये स्थित है पेरिस में। अब इसमें याद ये रखना है कि जो अंतर्राष्ट्रीय मापतोल संस्थान है इसमें किस चीज का ये सिलेंडर रखा है, तो ये रखा हुआ है यहाँ पर प्लेटिनम इरिडियम धातु के बेलन का एक सिलेंडर है, बेलन के शेप में एक सिलेंडर है, जिसे, जिसका जो द्रव्यमान है उसे हम लोग क्या कहेंगे, एक किलोग्राम कहेंगे। अब ये भी सवाल बन जाता है कि जो ये सिलेंडर रखा है इसका जो व्यास है या जो इसकी ऊंचाई है वो कितनी ली गई है, तो ये ली जाती है उनतीस एम एम। याद रखिएगा, बहुत ही शानदार सा ये डाटा है, उनतीस एम एम। कहाँ पर रखा है जी? अंतर्राष्ट्रीय मापतोल संस्थान पेरिस में। किस मटेरियल का बना है? प्लेटिनम इरिडियम का। चलिए नेक्स्ट देखिए क्या किलोग्राम की क्या बेसिक डेफिनेशन है। <clears throat> क्या है कि एक लीटर, सामान्य बोलचाल में कई बार ये भी हम कंसिडर करते हैं कि एक लीटर शुद्ध जल का द्रव्यमान सामान्य नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी कि सामान्य वायुमंडलीय दाब वह चार डिग्री सेल्सियस तापमान पर एक किलोग्राम कहलाता है। यानी कि चार डिग्री टेम्परेचर होना चाहिए, नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर होना चाहिए, उस पर एक लीटर का जो द्रव्यमान है वो एक किलोग्राम कहलाता है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा जरा। नेक्स्ट किलोग्राम को परिभाषित किया जाता है कि कार्बन ट्वेल्व, कार्बन ट्वेल्व के कितने एटम, फाइव पॉइंट, अब ये संख्या बहुत खासम खास हो जाती है, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव बन जाता है। देखिए ये भी किससे परिभाषित है जी, कार्बन ट्वेल्व से। ये कार्बन ट्वेल्व के कितने एटम की बात हुई है, five point zero one eight eight into ten की पावर ट्वेंटी फाइव एटम यानी परमाणुओं का जो द्रव्यमान है उसे एक किलोग्राम कहा जाएगा। तो ये द्रव्यमान की परिभाषा और किलोग्राम की अलग-अलग जो डेफिनेशन है ये आप लोगों के लिए बहुत ही खास रहने वाली है। आप लोगों के लिए एएलपी और TECHNICIAN से संबंधित ऐसी ही छोटी-छोटी और इंटरेस्टिंग वीडियो मैं लाता रहूंगा। साथ ही साइंस को टारगेट करते हुए शाम को सात बजे Raman sir classes YouTube channel पर धमाकेदार लाइव सेशन भी आप लोगों के लिए रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बोले बाबा केदारनाथ की जय। Thank you.